हेलो ट्रेडर्स, इस वीडियो के जरिए चार stock लेकर आए हैं जिन stock में आप मंगलवार को intraday trading कर सकते हो, यानी 26 अप्रैल को intraday trading कर सकते हो। इन सारे stock के ऊपर हम प्रेडिक्शन करने जा रहे हैं और इसका पीछे का लॉजिक और एनालिसिस हम डिटेल्स में कवर करने वाला है। तो मंगलवार के लिए हमारा पहला intraday stock होगा J S W energy. J S W energy का stock में देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा पैटर्न बनता हुआ नजर आ रहा है, यानी एक ट्रायंगल फॉर्म हो रहा है। तो देखिए नीचे का ट्रेंड लाइन जहाँ पर बार बार मार्केट सपोर्ट ले रहा है, यानी सपोर्ट की तरफ कम कर रहा है और ऊपर का लाइन हमेशा रेजिस्टेंस की तरफ कम कर रहा है। तो देखिए कल अगर मार्केट यही से नीचे की तरफ चले जाता है और सपोर्ट को ब्रेक कर देता है, ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे और थ्री टू सेवन पे stock को सेल करेंगे। टारगेट होगा हमारा थ्री टू फाइव, दूसरा target three two three and three two nine पे स्टॉप लॉस का पोजीशन होगा। लेकिन अगर मार्केट यही से ऊपर चली जाती है तो हम इंतजार करना है कि इस रेजिस्टेंस को ब्रेक करें। अगर इस रेजिस्टेंस लाइन ब्रेक होता है तो हम stock को बाय के लिए जाएंगे। थ्री फोर एट पे बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा थ्री फाइव जीरो, दूसरा target three five two and three four six पे स्टॉप लॉस का पोजीशन रखेंगे। छब्बीस अप्रैल को हमारा दूसरा intraday stock होगा बंधन बैंक। बंधन बैंक का stock में देखिए यहाँ पर राइजिंग उसका पैटर्न बना है, यानी ऊपर की तरफ जा रहा है, इन दोनों रेंज के बीच में ट्रेड कर रहा है। तो देखिए यहाँ पर भी देखिए नीचे के लाइन हमेशा एक सपोर्ट की तरफ कम कर रहा है, सपोर्ट ले रहा है और मार्केट ऊपर की तरफ चले जा रहा है। ऊपर के लाइन को देखें तो एक बार बार रेजिस्टेंस की तरफ कम कर रहा है, यानी रेजिस्टेंस लेके मार्केट रिवर्स हो रहा है। तो कल अगर मार्केट यहीं से ऊपर चले जाए तो इस रेजिस्टेंस लाइन को ब्रेक कर देता है। इस रेजिस्टेंस लाइन ब्रेक होता है तो हम stock को बाय के लिए जाएंगे। थ्री फोर थ्री पे बाय करेंगे, टारगेट होगा हमारा थ्री फोर फाइव, दूसरा target three four seven and three four zero पर स्टॉप लॉस का पोजीशन रखेंगे। लेकिन अगर मार्केट नीचे चले जाते हैं तो इसे हम इस रेजिस्टेंस ब्रेक होता है, सॉरी सपोर्ट ब्रेक होता है, इस सपोर्ट ब्रेक होता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे। और थ्री टू टू पे stock को सेल करेंगे, टारगेट होगा हमारा थ्री टू जीरो, दूसरा target three one eight and three two four पे स्टॉप लॉस का पोजीशन रखेंगे। छब्बीस अप्रैल को हमारा तीसरा intraday stock होगा नवा भारत। नवा भारत वेंचर, यानी नवा भारत का stock में देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छी तरफ से एक ही जोन में ट्रेड कर रहा है बार बार। यहाँ पर भी देखेंगे तो नीचे का लाइन जो अच्छा खासा सपोर्ट लाइन है, बार बार सपोर्ट लेके मार्केट अप ट्रेंड में जा रहा है और वही ऊपर के लाइन एक रेजिस्टेंस की तरफ कम कर रही है, यानी रेजिस्टेंस ले रहा है और मार्केट रिवर्स होकर नीचे आ रहा है। तो कल अगर ये इस रेंज से बाहर निकल जाता है, यानी ऊपर की तरफ बाहर निकलता है, यानी रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो हम stock को बाय करेंगे और one six five point three zero पे बाय करेंगे। टारगेट होगा हमारा one six six point three zero and stop loss होगा one six four point three zero. लेकिन अगर मार्केट नीचे चले जाते हैं तो इसे सपोर्ट ब्रेक होना है। अगर सपोर्ट ब्रेक होता है यानी इस लाइन ब्रेक कर देता है तो हम stock को शॉर्ट करेंगे। वन फाइव एट पे सेल करेंगे, टारगेट होगा हमारा वन फाइव सेवन, दूसरा टारगेट वन फाइव सिक्स और वन फाइव नाइन पे हम स्टॉप लॉस लगाएंगे। चौथा stock होगा मारिको। अब मारिको का stock में देखिए यहाँ पर बहुत ही अच्छा पैटर्न बना हुआ है। यहाँ पर भी देखिए बार बार एक ही रेजिस्टेंस लाइन पे रेजिस्टेंस ले रहा है, यानी दो तीन बार इसी रेजिस्टेंस लाइन पे रेजिस्टेंस लिया तकरीबन चार बार। तो कल अगर मार्केट इसी ऊपर चले जाता है और इस रेजिस्टेंस लाइन को कल ब्रेक कर जाता है, रेजिस्टेंस लाइन ब्रेक होता है तो हम stock को बाय के लिए जाएंगे।
526 पे बाई करेंगे, टारगेट होगा हमारा 529, दूसरा टारगेट 513, 531 एंड 523 पे हम स्टॉप लॉस का पोजीशन रखेंगे। लेकिन अगर यहाँ से मार्केट नीचे चले जाते हैं तो देखिए यहाँ पर बहुत अच्छा सपोर्ट लेवल है जिसका बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है, यानी बहुत बड़ा सपोर्ट है। ये डे की तरफ से सपोर्ट यहाँ पर हमें टाइप किया था। तो देखिए अगर सपोर्ट ब्रेक होता है यानी नीचे की तरफ सपोर्ट ब्रेक हो जाते हैं तो हम stock को शॉर्ट के लिए जा सकते हैं। Five two zero, five zero two पे stock को सेल करेंगे, टारगेट होगा हमारा 500, दूसरा टारगेट 498 एंड 504 पे स्टॉप लॉस का पोजीशन रखेंगे।